नमस्कार मैं योगेश राना मनी सिसोधिया को अदालत ने जमाना देने से मना कर दिया है साथी एक बहुती महत पून बात कही है दिल्ली की विशेश CBA अदालत ने मनी सिसोधिया की जमाने ज्याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा मनी सिसोदिया की गिरपतारी में कुछ भी ऐसा नहीं है जिसे गैर कानूनी या गलत कहा जा सके मनी सिसोदिया मामले में क्या अर्विंद केजरिवाल पर भी आच आ सकती है यह एक बड़ा सवाल पैदा हो गया है आप हाली में गटी कुछ गटनाओ पर ध्यान दे लीजिए कुछ बातों को समझा जा सकता है अर्विंद केजरिवाल परदानमंत्री नरेंद्रमोधी पर सीधे हमले क्यों कर रहे है और क्यों उनके साथ विपक्स के बड़े नाम आते हुए नहीं दिख रहे है और सबसे बड़ी बात तो यह है कि अर्विंद केजरिवाल छे साल बाद फिर से परदानमंत्री नरेंद्रमोधी की डिगरी क्यों मांग रहे है इस मुद्दे को क्यों उठा रहे है जबकि 6 साल पहले इस पर भाजबा और सरकार की तरफ से जवाब दे दिया गया था आप कुछ कड़ियों को जोडने की कोशिश कीजिए आपकारी केस में मनीज सिसोदिया को 26 फरोरी को सीवियाई ने गिरबतार किया वें C.B.I.E. के साथ ही ED की जाच का भी सामना कर रहे है मनीज सिसोदिया की नियाए गिरासत 5 अपरेयल को खत्म हो रही है मनीज सिसोदिया जिस सराब घुटाले में बंद है वें दिल्ली सरकार की नई सराब نीटी से सम्मदी थे दिल्ली सरकार ने 17 नॉमबर 2021 को नई एक्साइज पॉलिसी लागू की ती। दिल्ली सरकार ने इस नीती के लागू होने के बाद राजस्व में इजाफे के साथ ही माफ्याराज खत्म करने का तर्क दिया था, दावा किया था। लेकिन ठीक इसके विपरीत हो गया, दिल्ली स पत्कालीन मुख्य सचीव ने जुलाई 2022 में LG VK सक्सेना को रिपोर्ट सोंपी जिसमें मनीज सिसोधिया पर सराब कारोबारियों को अनुचित लाब पहुंचाने का आरोप लगाया गया LG ने इस मामले की जाच CVI से कराने की सिपारिस कर दी LG की सिपारिस के बाद CVI ने 17 अगस 2022 को केस दर्ज कर जाच शुरू कर दी इस केस में मनीज सिसोधिया समेथ 15 लोगों को आरोपी बनाया गया 22 अगस्त को ED ने आवकारी नीती में मनी लोंडरिंग का भी केस दर्ज कर लिया करीब 6 महिने की जाच के बाद CVI ने मनीज सिसोधिया को गिरपतार किया था यह परमुक परमुक बाते हैं और इन सब बातों से एक बात तो साबित होती हुई साब साब दिखती है कि अगर मनीज सिसोधिया पर लगे आरोपों में थोड़ी सी भी सच्चाई है तो इसकी आच से अर्विंद केजरिवाल भी नहीं बच पाएंगे क्योंकि वो दिल्ली सरकार के मुक्या है उनकी अगवाई में सारा कारनामा हुआ है अगर सच्चाई हुई तो इसलिए अर्विंद केजरिवाल जवाविदही से कैसे बच सकते है इसलिए सवाल ये उटता है कि अर्विंद केजरिवाल क्या इसलिए ही तो परदान मंतरी नरेंदर मोदी के खिलाब मोर्चा खोल कर नहीं बैट गए है ताकि आने वाले समय में अगर उन तक CBI पहुंशती है तो ये कहा जा सकता है कि देखो मैंने परदान मंतरी नरेंदर मोदी के खिलाब हमला बोला था खोल कर बोला था इसलिए मुझे भी फशाया जा रहा है आप दो बातों पर गोर कीजिए एक छे साल पहले अमित्सा और अरूंड जेट्री ने एक प्रेस कोंफरेंस की थी जिसमें परदान मंतरी नरेंदर मोदी की बीए और में की डिगरी दिखाई गई थी यह सारजनिक प्रेस कोंफरेंस थी इसलिए क्या उस समय के देश के कानून मंतरी और उस समय भाजबा के परदेश अध्यक्सरे मामित्सा कोई फरजी डिगरी पत्रकरों के सामने इसनी खुले आम पेस कर सकते और अगर वो डिगरी फरजी होती तो क्या इन 6 सालों में इस पर हला नहीं मच गया होता नरेंदर मोदी का विरोध करने वाले इस देश में बहुत से लोग हैं विदेशों तक में बहुत से लोग हैं और मैं तो कहता हूँ कि नरेंदर मोदी का विरोध करने वाले इन लोग जो हो चुके होते अभी तक तो बहुत सारा हला हो चुका होता कैई सारे लोग तो सारजनिक तोर पर प्रेस कोंफरेंस कर रहे होते दरने परदुर्स परदर्सन तक हो गए होते आप याद कीजिए उस समय भी अरविंद केजरिवाल नहीं परधानों अंतरी नरेंद मोदी की तो फरजी बताया था और जब 6 साल पहले डिगरी अरुइन केजरिवाल को दिखा दी गई थी तो फिर इन 6 सालों में डिगरी फरजी है या फरजी नहीं है इसके बारे में पता तो लगाया ही जा सकता था यह तो ही एक बात अब दूसरी बात पर आते हैं अरुइन यह बाते विधान सबह में बजट सत्र में कहिए अर्विंद केजरिवाल ने परदान मंतिरी नरिंद मोदी के उपर गंभीर किस्म के प्रस्टचार के अरोप लगाए और कहा कि कॉंग्रेस ने देश को 70 सालों में जितना नहीं लूटा उससे ज़्यादा भाजबा के केंज सरकार ने 7 साल में लूट लिया मैं कहता हूँ कि अगर अर्विंद केजरिवाल सच बोल लए है तो क्या वो इन बातों को हूँ बे हूँ विधान सबह के बार कहेंगे यह एक बड़ा सवाल है यह सभी को पता है कि विधान सबह के अंदर विधान सबह मेंबर का विशेशा दिकार होता है उनकी किसी भी बात परने तो थाने में केश दर्ज हो सकता है और नहीं अदालत की कोई कारवाई हो सकती है दिल्ली विदान सभा में अर्विंद केजरिवाल की पार्टी का पर्चंड बहुमत है और इस पिकर उनका है तो विसे साधिकार हना नोटिस की भी चिंता नहीं है इसलिए जो मन में आया हुए है उन्होंने वहां कह दिया क्या वो प्रधानमत्री नरेंदर मोधी पर इतने कमभीर भरस्टचार के आरोप इधान सभा से बाहर लगा पाएंगे यह सवाल मैं फिरी सिले कर रहा हूँ क्योंकि उन पर अगर उनके आरोप में सच्चाई नहीं है तो उन पर मानहनी का मामला दर्ज हो सकता है और मानहनी के मामले में ही तो राहूल गांदी बुरी तरीके से फसे हुए दिख रहे हैं और आप याद कर लीजे केजरिवाल ने अरुण जेटली पर भरस्टचार के आरोप लगाये थे जिस मामले में अरुन जेटली ने उन पर मानानी का केश दर्ज कर दिया था अरुइंद केजरिवाल को इस मामले में लिखित में माफी मांगनी पड़ गई थी यह साल 2018 की बात है इसलिए दो बात है तो बहुत ही साफ है एक अर्विंद केजरिवाल परदान मंतरी नरिंद मोधी की डिगरी मांग रहे है जो कि उन्होंने 6 साल पहले भी मांगी थी और उसी समय पर अरुण जेटली और अमित्सा ने पत्रगारों के सामने डिगरी पेश की थी और दूसरी बात वो परदान मंतरी नरिंद मोधी पर गंबीर भरस्टचार के आरोप लगा रहे है वो विदान सबह में यह बात कह रहे है वो पहले अरुण जेटली पर भी आरोप लगा चुके है और उन पर माफी मांग चुके है इसलिए उनकी बात पर कितना भरोसा किया जा सकता है यह एक सवाल है क्योंकि वो पहले भी संदिग्द हो चुके है और तीसरी बात यह एक सवाल के तोड़ पर मैं कह रहा हूँ क्या आर्विंद केजरिवाल को अपनी गिरपतारी का दरसतारा है मनिश शोद्या के बाद उन पर भी सीवियाई का सिकंजा कर सकता है और क्या आर्विंद केजरिवाल पहले से ही यह कारण तयार करने में लग गए है कि उन पर परधान मंतरी नरेदर्मोदी ने बदले की कारवाई किये क्योंकि उन्होंने परधान मंतरी पर सीधा हमला बोला था यह आर्विंद केजरिवाल के पास कहने के लिए होगा उस समय जब अगर कारवाई हो गई तो यह एक सवाल है क्या आर्विंद केजरिवाल ऐसा कर रहे है क्योंकि कहीं लोगों को कहना है कि वो विपक्स की राजनिती में रहुल गांदी से बड़ा खुद को साबित करना चाह रहे है इसलिए परदान मंतरी बर हमला कर रहे है लेकिन सवाल तो ये है कि विपक्स का तो कोई आदमी उनके साथ आता हुआ दिक ही नहीं रहा है वो साथ साथ मुक्के मंतरियों को चिठी लिखते है लेकिन लंच पर कोई आता ही नहीं है अब सच क्या है ये तो बहुत जल सामने आही जाने वाला है क्योंकि पहली बात लोग सवा चुनाओ अब बहुत ज़्यादे दूर बचे नहीं है और दूसरी बात जैसा कि मैंने कहा विपक्स से कोई भी किजरीवाल के साथ आता हूँ अधिक नहीं रहा है इसलिए थोड़ा इंतजार तो करना ही चाहिए नमस्कार मैं योगेश राना आप बन रहे मेरे साथ